आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology Doubts का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो स्टूडेंट, यहाँ पे एक क्वेश्चन में रखा है what is the use of choke coil in AC circuit. Okay, can we use rheostat in place of choke coil for the same purpose. ठीक है, सो देखो हमारे घरों में जो मरकरी ट्यूब होता है, ओके, उसका जो ऑपरेटिंग वोल्टेज होता है वो काफ़ी कम होता है, लेकिन हमारे घरों में जो इनपुट सप्लाई आती है, ओके, वो 220 वोल्ट की होती है। ठीक है, सो सपोज करो हमारे घर में एक मरकरी ट्यूब है, ठीक है, जिसका रेटिंग वोल्टेज है 50 वोल्ट, ठीक है, 50 वोल्ट से ज़्यादा इसको चलाया, ठीक है, तो ये फ्यूज हो जाएगा, ठीक है, लेकिन हमारे घरों में तो सप्लाई इतना वोल्ट का आता है, ठीक है, तो कैसे ये चलता है? तो देखो क्या करते हैं कि इसके साथ सीरीज में एक ऐसा डिवाइस कनेक्ट कर देते हैं, ठीक है, जो कि अपने अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप करा लेता है, ठीक है। सो हमारे पास 220 वोल्ट का वोल्टेज आ रहा है, ठीक है, तो मैक्सिमम वोल्टेज ये अपने अक्रॉस ड्रॉप करा लेगा, ठीक है, उसके बाद जो वोल्टेज बच गया वो इस ट्यूबलाइट को दे देता है, ठीक है, तो ये जो ट्यूबलाइट है ये सेफली वर्क करता है, ठीक है। नाउ ये जो वोल्टेज ड्रॉप कराने वाला डिवाइस होता है, ओके, उसको हम लोग choke coil बोलते हैं, ठीक है। ये कुछ नहीं, एक रजिस्टर और इंडक्टर का कॉम्बिनेशन होता है जिसको हम लोग choke coil बोलते हैं, ठीक है। एक रजिस्टर होता है उसमें छोटा सा एंड एक इंडक्टर होता है, ठीक है, एंड दोनों सीरीज में कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, इसी को हम लोग choke coil बोलते हैं, ठीक। इसका पर्पस क्या है कि अपने अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप कराना है, ठीक है, सो that कि ये जो हमारा ट्यूबलाइट है, जो भी हमारा इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस है, ठीक है, ये सेफली वर्क कर सके, ठीक। नाउ एक तो वोल्टेज ड्रॉप इस choke coil का यूज करके हम लोग कर सकते हैं, दूसरा वोल्टेज ड्रॉप हम लोग यहाँ पे रजिस्टर लगा के भी तो कर सकते हैं। choke coil की क्या जरूरत है, यही क्वेश्चन पूछ रहा है सेकंड पार्ट में। Can we use rheostat in place of choke coil, ठीक है। अगर हम लोग यहाँ पे रजिस्टर भी लगा दें, ठीक है, तो रजिस्टर क्या करेगा, अपने अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप करा लेगा, ठीक है, एंड थोड़ा सा जो वोल्टेज बच जाएगा वो इसके अक्रॉस ड्रॉप होगा, तो अगेन ये सेफली वर्क कर रहा होगा, ठीक है। लेकिन हम लोग रजिस्टर नहीं यूज करते हैं choke coil के बदले, क्यों, ये क्वेश्चन समझने पहले हम लोग इस choke coil का जो सेकंड प्रॉपर्टी है, ठीक है, सबसे पहले देखते हैं कि इस choke coil का जो नेट इम्पेडेंस है, ठीक है, इसका वैल्यू क्या है, ठीक है। तो सपोज कर लेते हैं इसके रेजिस्टेंस का वैल्यू है आर एंड इसके इंडक्टेंस का वैल्यू है एक्सएल, ठीक है। सो इसके नेट इम्पेडेंस का जो वैल्यू हो जाएगा वो हो जाएगा Z is equal to square root of R square plus XL का स्क्वायर। एंड इस choke coil के लिए अगर हम लोग पावर फैक्टर का वैल्यू देखें, जिसको हम लोग कॉस फाई से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है, तो इस choke coil के लिए पावर फैक्टर का वैल्यू हो जाएगा आर डिवाइडेड बाई जेड, ठीक है। इसको हम लोग ऐसा भी लिख सकते हैं R divided by R square plus XL square, ठीक है, का स्क्वायर रूट, ठीक है। नाउ अब हम लोग power developed in this choke coil इसका वैल्यू निकालते हैं, ठीक है। तो power develop in AC appliances, ठीक है, उसका क्या वैल्यू होता है, वो होता है I R M S into V R M S into cos phi, ठीक है।
नाउ इस चौक कॉइल में क्या करते हैं हम लोग कि इस कॉस फाई का वैल्यू बहुत ही कम रखते हैं। कैसे? तो देखो कॉस फाई का वैल्यू कम रखने के लिए हम लोग क्या करते हैं, इस रेजिस्टेंस का वैल्यू कम रखते हैं एंड इस इंडक्टिव रिएक्टेंस का वैल्यू ज़्यादा रखते हैं, ठीक है। तो ऑटोमेटिकली Z का वैल्यू तो ज़्यादा होगा ही होगा, एंड अगर रेजिस्टेंस का वैल्यू हम लोग कम रख रहे हैं, ठीक है, तो क्या होगा कि कॉस फाई का वैल्यू कम होगा, ठीक है। जितना ज़्यादा कम कॉस फाई का वैल्यू होगा, ये जो पावर डेवलप हो रहा है इस चौक कॉइल के अंदर, ओके, इसका भी वैल्यू कम होगा, ठीक है। सो इस केस में क्या होता है कि ये जो चौक कॉइल है, ओके, अपने अक्रॉस वोल्टेज ड्रॉप तो करा लेता है, ठीक है, लेकिन अपने अक्रॉस पावर का लॉस नहीं होने देता है, क्योंकि इसके कॉस फाई का वैल्यू कम होता है, ठीक है। तो ये है इसका सेकंड फंक्शन, ठीक है, कि अपने अक्रॉस ये पावर का लॉस नहीं होने देता है, ठीक है। वाइल अगर हम लोग यहाँ पे केवल रेजिस्टेंस लगा दें, ठीक है, तो वो अपने अक्रॉस वोल्टेज तो ड्रॉप करा लेगा, लेकिन अपने अक्रॉस पावर का लॉस भी करेगा, ठीक है। सो पावर का मैक्सिमम लॉस हो जाता है अगर हम लोग रेजिस्टेंस का यूज करेंगे चौक कॉइल के वजह पे, ठीक है। सो इसीलिए हम लोग चौक कॉइल की जगह पे रेजिस्टेंस का यूज नहीं करते हैं। Okay, I think it's clear to you. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।